हेलो दोस्तों वीडियो को पूरा देखेगा आज हम आप से बताएंगे कि भारत की सबसे लंबी ट्रेन कौंसी है दोस्तों जियां दोस्तों को बता दे अमोमन आप जो ट्रेन देखे होंगे वो देखोंगे एक इंजन लगा रहता है बाकी 18 डबा या 24 डबा या 22 डबा का ट् नाम है सुपरवास की जो भारत के इतिहास में सबसे लंबी ट्रेन है दोस्तों यह ट्रेन आजादी की पचतर्मी बर्सगाड पर सुरू की गई थी आपको बताते हैं इसमें दूसों पचत दूसों पंचानवे डिपा लगा हुआ है और छे इंजन लगे हुए सुपरवास के राजनन्द गाउं तक यह ट्रेन चलती है और यह दूरी तै करने में 11 गंटा 20 मिनट लगता है 27,000 टन कोईले की केपेसिटी है इसमें यानि एक बार में 27,000 टन कोईला एक अस्थान से दुसरे अस्थान ले जा सकता है तीन गुना ज़्यादा केपेसिटी जिया दूस्त और इस ट्रेन में कोईला 3000 मेगा वाट बिजली बन सकता जिया दूस्तों यह 27,000 टन कोईले एक बार में ले जाता है दूस्तों जिससे 3000 मेगा वाट बिजली बन किया जा सकता है और खास बात जिया है कि यह मालगारी एक बार में 9,000 टन कोईले ले जा सकते हैं और इसके बा इंडिया का जो यह मालगारी है दोस्तो भारत की सबसे लंबी मालगारी है तो ट्रेन का सकते हैं दोस्तो जिसका नाम है सूपर बासु की ट्रेन जिसकी लंबाई 3.5 किलो मीटर लंबी है जहां दोस्तो अमोमन एक ट्रेन के लंबाई 600-700 यानि 600-700 मीटर होता है दोस्तो क्यों 500 या 600 मीटर की लंबाई का एक्ट्रेंट होता है जेनरली जो प्लेटकॉम आप देखते हैं वो भी 600-700 मीटर का होता लेकिन भारत का दूर सबसे लंबा प्लेट्परम है जो फंदरह सो शात मीटर का है जो हुगली जक्सन जिसके बारे में बात करेका नाटग मेंचती थे जो गिनीज बुक आप दे वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी सामिल है। है ना कमान की जना।